हम्राज के रीमेक में सल्मान खान और संजदत को क्यों साइन किया गया है? हम्राज के रीमेक की कहानी क्या है? शारुक खान को किस एक्ट्रिस से हाज भी प्यार है? राजेश खन्ना का बुरा डांस कौन सी एक्ट्रिस संभाल लेती थी? वो कौन सी एक्ट्रिस है जो शर्मिला टैगोर और रेखा को कुछ नहीं मानती थी नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिगराद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तो जब से केजी एफ टू में संजदत का लुक आया है तभी से ऐसा लग रहा है जैसे संजदत के अच्छे दिन आ गए हो इसलिए मेकर्स काफी बड़ी बड़ी घोशना कर रहे हैं इनफेक्ट हमराज के रीमेक में संजदत और सलमान खान को कास्ट भी किया जा रहा है और ऐसा माना जा रहा है कि इस फिल्म से सलमान खान और संजदत बॉलिवुड को एक सूपर हिट ब्लॉक बस्टर फिल्म देने वाले हैं दोस्तो हमराज फिल्म 1967 में आई थी ये फिल्म बी आर चोपरा द्वारा निर्देशित रहसे में रोमान चक हिंदी फिल्म है इसमें सुनील दत, राजकुमार, विमी, मुम्ताज और बलराज सहानी जैसे सरीखे कलाकार मुख्य भुमिकाओं में है फिल्म का संगीत रवी का है और गीतकार साहिर लोध्यावनी है कहानी के बात करें तो कुमार बंबई में एक प्रसिद मंच अभिनेता है जो अपनी साथी शबनम के साथ नाटक करता है डाजलिंग की यात्रा के दोरान वहां उसकी मुलाकात मीना से हुई और वो उससे प्यार करने लगता है मीना अमीर सैनिय ठेकेदार वर्मा की एक मातर बेटी है इसके तुरंत बाद कुमार और मीना शादी कर लेते हैं और बंबई लोडते हैं चार साल बाद मीना के पिता उसे कुछ बताने के बाद गुजर गए जल्द ही कुमार ने ध्यान किया कि मीना उसके साथ मंच पर नहीं जाती है और खुद बिमार होने के बहाने रहती है उसे सुराग मिलते हैं जो इस बात की और इशारा करते हैं कि वो किसी और से मिल रही है फिर कुमार पूने जाने का बहाना लगाता है इनफेक्ट दाड़ी लगाकर S.N. सिना के नाम से जाता है वो एक होटल में कमरा लेता है उस रात वो अपने घर लोड़ता है और उसे दरवाजा खुला मिलता है इससे पहले कि वो कुछ भी जाच सके वो बंदूग की गोली की आवाज सुनता है कुमार कमरे में दोड़ता है और मीना को मृत पाता है उसकी चाती में गोली मार दे जाती है उत्तेजित होकर वो पुलिस स्टेशन में फोन करने का फैसला करता है लेकिन उसे लगता है कि वो हत्या का आरोपी बन जाएगा क्योंकि उसके उंगली के निशान बंदूग पर है क्योंकि वो अल्रेडी भेश बदला हुआ है और मृत शरीर के बगल में है कुमार इसके बजाए होटल लोड़ता है मामला इंस्पेक्टर अशोक को सोपा जाता है और अगले दिन जब कुमार बंबई लोड़ता है अशोक देखता है कि कुमार जानता है कि शरीर किस कमरे में है बिना किसी के दुआरा बताए जल्द ही अधिक सुराग मिलते हैं जो कुमार को हत्यारे के रूप में इंगित करते हैं जल्दबाजी में कुमार इंस्पेक्टर अशोक के बढ़ते संधे से भागने का फैसला करता है उसके दोस्त वकील जग मोहन कहते हैं कि अब उसे निस्चित रूप से मीना की हत्यारे के रूप में आरोपी बनाया जाएगा निराश होकर वो अपने घर से संधिक्द हत्यारे के बारे में एक सुराग पाता है एक होटल के कमरे की संख्या कुमार पकड़े जाने से पहले मामले को साफ करने के आखरी परियास के रूप में कमरे में जाता है वहाँ वो कैप्टन राजेश से मिलता है जो उसे बताता है कि उन में से कोई भी असली हत्यारा नहीं है वो कुमार से कहता है कि वो अपनी पत्नी का पहला पती है और उसे देश की सीमा पर शहीद हुआ माना जाता था कैप्टन राजेश कुमार को बताता है कि जो भी हत्यारा है वो उसके बच्ची सारी का द्वारा देखा गया था क्योंकि वो उस कमरे में मौजूद थी जहां मीना की हत्या हुई थी जब मा और बेटी दोनों खेल रहे थे तो उनकी गती वीदियों को वीडियो कैमरे द्वारा रिकोर्ड किया जा रहा था साथ में वो लड़की को खोजने की कोशिश करते हैं अंतते उसे उटी में पाते हैं जल्द ही दोनों को उटी पुलिस की मदद से अशोग द्वारा गिरफतार किया जाता है कुमार अपने मामले की व्याख्या करता है और वो सारीका को खोजने की कोशिश करते हैं वो तेजपाल नामक एक आदमी के घर पर है जो वहां से भागने की कोशिश करता है शबनम और जगमोहन उस रात की वीडियो टेप के साथ आते हैं जब मीना की हत्या कर दी गई थी ये पता चला है कि तेजपाल हत्यारा है लेकिन वो जल्दी सारीका को बंदग बनाता है और उसे मारने की धमकी देता है अगर उसे रोकने की कोशिश की गई कैप्टन राजेश तेजपाल से सारीका को बचाने के लिए प्रबंद करता है लेकिन बाद में उसे दो बार गोली मार दे जाती है अब हमला करने के लिए स्वतंत्र अशोक अपनी बंदूग निकालता है और तेजपाल को गोली मारता है और कुमार कैप्टन राजेश के पास जाता है अशोक द्वारा तेजपाल की हत्या हो जाती है और सारीका सुरक्षित रहती है कैप्टन राजेश की मौत हो जाती है और फिल्म के अंत में कुमार शबनम से कहता है कि वो काम नहीं कर सकता मीना उसकी एक मात प्रेणना थी शबनम ने उसे सारिका को मीना की सीट में बैठा दिखाया और उसने शबनम को गले लगा लिया बॉलिवुड की हर एक्ट्रिस की अपनी खासियत रही है लेकिन दर्शकों में जैसा करिश्मा और तिलिस्म मुम्तास का था वो किसी का न था दर्शकों में जितनी फैंटेसी उन्होंने पचास साल पहले पैदा की उतनी आज सब एक्ट्रिस मिला कर भी नहीं जगा पाती है छुप गए सारे नजारे, कोई शहरी बाबू और गोरी रंग पे जैसे दरजनों गाने और बहुत फिल्में हैं जिन में उनका आकरशन चुम्ब किये था शारुख खान का पच्चपन उनके सम्मोहन में बीता और आज भी सिर्फ उनहीं के दिवाने हैं वो मुम्ताज ही है जिने शारुख खान आज भी प्यार करते हैं मुम्ताज का जन्म बंबई में 31 जुलाई 1947 को हुआ था वो 11 साल की उम्र में ही फिल्मों में आ गई थी 16 साल की उम्र में हिट हो गई और 22 साल की उम्र में सूपरस्टार बन गई और 26 की उम्र में युगांडा के बिजनसमैन मयूर मादवानी से उन्होंने शादी कर ली 30 की उम्र में फिल्में छोड़ दी लंडन में रहने लगी आज 72 बर्थडे पर कुछ किस्सों में उनकी जादू यादे दोस्तों आज के दोर में भी जब हीरोईन्स को हीरोस के मुकाबले मामूली फीस मिलती है करीब 50 बरस पहले मुम्ताज उन चंद एक्ट्रिसेस में से थी जिन्होंने एक एक फिल्म में काम करने के 10 लाक रुपे तक लिए ये उन दिनों में बहुत ही जादा बड़ी रकम हुआ करती थी उसमें भी खास ये कि उन फिल्मों में उन्हें बहुत सारी डेट्स नहीं देनी पड़ती थी मतलब छोटे से रोल्स के लिए वो ये रकम लेती थी यहां तक की सूपर स्टारडम पाने से पहले भी उनकी फीस बहुत जादा थी वो चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर फिल्मों में आ गई थी जब वो 15 साल की थी तब दारा सिंग के साथ फीमेर लीड के तौर पर फिल्म फॉलाद में उन्हें कास्ट किया गया था ये उनका पहला बड़ा ब्रेक था आगे चलकर उन्होंने दारा सिंग के साथ कुल 16 फिल्में की हलाकि उनकी फिल्में दर्शकों के बीच हिट थी लेकिन उन्हें फिल्म इंडस्ट्री वाले बी ग्रेड टाइप मानते थे हालाकि ऐसा नहीं था इन फिल्मों में जहां दारा सिंग की फीस करीब साड़े चार लाक होती थी और पूरी फिल्म में उनके सीन होते थे तो वही कुछ एक सीन करने के लिए मुम्ताज को धाई लाक रुपे दिये जाते थे ये तब इस अनुपात में बहुत बड़ी रकम थी दोस्तों मुम्ताज की फिल्में देखकर बड़े हुए शारुखान उनके दिवाने थे वो एक ऐसी एक्ट्रेस थी जो स्क्रीन पर आती तो उनकी आँखे ठिटक जाती थी इस क्रश के बारे में उन्होंने सूपरस्टार बनने के बाद खुले आम कहा जब मुम्ताज को इस बारे में पता चला तो वो खुद सर्प्राइस हो गई थी एक इवेंट में उन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड देने शारुखान ही आये थे उन्होंने कहा कि वो उनके बहुत बड़े दिवाने हैं और गोरी यानि कि उनकी पतनी के अलावा वो अकेली ऐसी एक्ट्रेस हैं जिन से वो बहुत प्यार करते हैं इस पर मुम्ताज का कहना था कि जिन शारुखान को पूरी दुनिया प्यार करती हैं उनका ये बोलना उनके लिए बहुत बड़ी प्रशंसा की बात थी और मुम्ताज ही वो एक्ट्रेस भी हैं जो राजेश खन्ना के बुरे डांस को भी संभाल लेती थी राजेश खन्ना और मुम्ताज की मुलाकात फिल्म दो रास्ते के सेट पर हुई थी जिसे राज खोसला ने डिरेक्ट किया था खन्ना ने इसमें बलराज साहनी के केरेक्टर नवेंदु के बेरोजगार छोटे भाई करोल किया था जिसे प्यार हो जाता है रही स्रीना यानी मुम्ताज से ये फिल्म फैमिली ड्रामा थी इस फिल्म के बाद से दोनों में अच्छे दोस्ती हो गई दोनों ने कई हिट साथ में दी जैजै शिव शंकर और बिंदिया चमकेगी गोरे रंग पे ना इतना गुमान कर जैसे गानों में इन दोनों की जोड़ी को बहुत याद किया जाता है मुम्ताज ने याद किया कि राजेश खनना अपने दोस्तों को लेकर बहुत चूजी थे लेकिन वो उनकी करीबी दोस्त हो गई थी दोनों एक दूसरे के पडोसी थे वो मुम्ताज को मजाक में एमोटी इधरा कहकर बलाते थे वहीं वो फीमेल फैन फॉलोइंग को लेकर उन्हें चड़ाती थी राजेश डांस के मामले में थोड़ा कच्चे थे इन दोनों के जितने भी हिट गाने रहे हैं उनमें दोनों के साथ वाले शॉट्स में जहां राजेश फिसलते थे और कमजोर पड़ते थे तो वहां मुम्ताज अपने परफॉर्मेंस से उन्हें संभाल लेती थी वहां डांस मास्टर राजेश खन्ना की कमजोरी दिखाने के बज़ाए उनके क्लोज अप शॉट लेकर गाना पूरा कर दिया जाता था ऐसी ही दिकत राज खोसला की फिल्म प्रेम कहानी में चल दरिया में डूब जाए गाना फिल्म आते हुए हुई थी मुम्ताज ने बताया कि उन्होंने जैसे तैसे वो गाना संभाल लिया था मिला टैगोर और रेखा को मुम्ताज कुछ नहीं गिंती तब के दौर में अभिनेत्रियों में शत्रुता की चर्चाए होती रहती थी हर किसी को नंबर एक के स्थान पर स्थापित होना और बने रहना था खुद मुम्ताज का मानना था कि फिल्म इंडस्ट्री जैसी जगह में जहां आप बेस्ट लोगों के साथ काम करने के मौके अपने हाथ में नहीं निकलने देना चाहते वहाँ एक हद तक जोड़ तोड़ चलता है किसी दूसरी एक्टरस को रोल नहीं मिले इसलिए मुम्ताज अपनी फीस तक घटा देती थी और रोल ले लेती थी वो अपनी साथ ही एक्टरस को लेकर जादा असुरखशित भी नहीं थी जैसे रेखा को लेकर उनका कहना था कि जब वो सूपरस्टार थी तब रेखा नहीं नहीं ही आई थी और उन्हें अच्छे से नाचना भी नहीं आता था हाला कि वो डांस के मामले में सिर्फ हेममालनी को अपना कॉम्पेटीशन बताती थी शर्मीला टैगोर से उनकी शत्रुता के चर्चे खास है क्योंकि दोनों ने तब के सूपरस्टार राजेश खन्ना के साथ फिल्में की थी और एक किस्म की तुलना बनी रहती थी मुम्ताज तो ये भी कहती है कि उनके और शर्मीला के बीच फर्क ये है कि शर्मीला ने राजेश खन्ना के साथ फ्लॉप फिल्में दी और उन्होंने एक भी नहीं उनका कहना था कि कोई एक्ट्रिस भले ही वो शर्मीला ही क्यों ना हो उनके लिए खत्रा नहीं बन सकती थी जब उन्होंने फिल्में छोड़ी तब राजेश खन्ना के साथ उनकी जोड़ी टॉप पर थी मुम्ताज ने खुद माना है कि उनके और शम्मी के बीच प्रेम संबन थे कुछ अन्या एक्टर्स और उनके बीच भी आकर शिन था जब वो अठारा बरस की थी तब उन्हें शम्मी कपूर से प्यार हो गया था फिल्म ब्रह्माचारी की शूटिंग के दोरान ये परवान चड़ा तब शम्मी ने उन्हें प्रस्ताव दिया कि वो फिल्मों में काम करना छोड़ कर उनके साथ घर बसा ले लेकिन मुम्ताज नहीं मानी उसके अलावा जीतेंद्र से भी उन्हें प्यार था डायरेक्टर यश चोपड़ा से भी उनका फेर बताया जाता है जब यश राज नए नए डायरेक्टर बने थे अपनी फिल्म आदमी और इंसान में उन्होंने मुम्ताज को लिया था दोनों के प्रेम की काफी चर्चा थी इतना कि जब यश राज पामेला से शादी करने जा रहे थे तो उनके दोस्त रोमेश से पामेला ने पूछा कि ये उस हिरोईन मुम्ताज और यश के बीच में क्या चल रहा है रोमेश ने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है वो सिर्फ अच्छे दोस्त है हाला कि एक इंटर्वियू में पामेला ने कहा कि रोमेश ने ऐसा कहा जरूर लेकिन ये सच नहीं था लेकिन इन में से कोई भी अफेयर मुकाम तक नहीं पहुँचा इसकी वज़ा ये थी कि मुम्ताज फिल्मों से पैसा कमाने और अपने परिवार की जिम्मेदारी पूरी करने में बहुट डूबी थी बूंत जो बन गए मोती बनने के दोरान उनकी मा गुजर गई उसके बाद परिवार का बोज उनहीं पर था सुबह चार बजे उटकर रात नौ बजे तक वो काम करती थी मुम्ताज के मताबिक मैं लकी थी कि पुरुष मुझसे शादी करना चाहते थे हाँ एक आकरशन था लेकिन मैं आगे नहीं बड़ी मेरी जिम्मेदारियां इतनी जादा थी कि अफेर्स के लिए टाइम नहीं था महीं मुम्ताज पहली बार देवानन से उनकी फिल्म तेरे मेरे सपने के सैट पर 1970 में मिली थी फिल्म के पहले शेड्यूल के बाद ही देव ने अपनी अगली फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा में भी उने कास्ट कर लिया लेकिन उन्होंने कैसे साइन किया ये रोचक है खुद मुम्ताज बताती हैं कि उन दिनों में एक एक्टर एक साथ साथ फिल्मे ही साइन कर सकता था जब साथवी फिल्म पूरी हो जाती उसके बाद ही वो आठवी साइन कर सकता था जब हरे रामा हरे कृष्णा की प्लानिंग हो रही थी तब मुम्ताज पहले से साथ फिल्में साइन करके बैठी थी लेकिन देवानन बड़े मजबूत इरादो वाले आदमी थे उन्हें कोई हिला ही नहीं सकता था उन्होंने तै कर लिया था कि मुम्ताज उनकी फिल्म करेंगी ही वो सबसे लड़े और इंडस्ट्री के लोगों के विरोध के बावजूद उनके सामने पुलिस प्रोटेक्शन में मुम्ताज को अपनी फिल्म के शेडियूल के लिए काट मांडू ले गए वहां जाकर उन्होंने पूरे 40 दिन लगाकर तसली से शूटिंग पूरी की वेल दोस्तों अब हमराज का रीमेक बनने जा रहा है तो आप इस रीमेक को लेकर कितना एकसाइटिर है नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज